दोस्तों आज हम एक चुडिया की कहानी बताने जा रहा हैं दोस्तों गर्मी का मौसम था और जंगल में किसी कारण बस आग लग गई जंगल में जो भी जिव जन्त पच्छी जो भी जानवर थे वे सभी जंगल छोड़कर भागने लगे क्योंकि आग की लप्टें बहुत तेजी से फ़र लए थी और सभी जानवर सभी जिव जन्त अपने प्राणों को बचाने के लिए जंगल से दूर भागने लगे उसी दौरां एक छोटी सी चड़िया ने देखा कि जंगल में आग लग गई है और वह जंगल के बगल में एक तालाब था और उसी तालाब से अपने चोच में पानी राला कर जंगल के उपर गिराने लगी जंगल की याग को बुईहाने का प्रयास करने लगी उसके इस कारे को देखकर जंगल के जो भी जिवजन्त जो भी जानवर पसपच्छी थे वे सभी उसकी निंदा करने लगे उसके उपर हसने लगे और उससे कहने लगे ए चड़िया तुए बता कि तेरी एक एक बुंद पानी से क्या जंगल की याग बुश सकती है आग बुझाना तो दूर है खहीं याग की लफ्टर लग गई तो तुम्हारा जीवन इस अंकट में पड़ जाएगा तुम खुद जल कर भस्म हो जाओगी ये सब बाते सुनकर चुडिया ने उन सब को एक बहुत ही सुन्दर ज लेकिन ये भी सच है कि जिस दिन इस जंगल का इतिहास लिखा जाएगा उस दिन मेरा नाम आग लगानों वालों में नहीं बलकि आग बुझानों वालों में लिखा जाएगा ये सब बाते सुनकर जो भी जंगल के जिवजन थे वे सब